Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइज हमेशा की तरह हम इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करते हैं। आज का भी टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपने थंबनेल में भी देख ही लिया होगा किस टॉपिक के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। देखिए गाइज, हमेशा से ही एक डाउट हमारे माइंड में रहता है कि अगर हमारी जो हमारा डॉग जो है वो अगर बिच है, यानी वो एक फीमेल डॉग है, उसकी प्रेगनेंसी के अंदर हम deworming के लिए कौन सी मेडिसिन का यूज़ करें, या हमारे माइंड में ये डाउट और आता है कि हम क्या ये deworming करना safe है, प्रेगनेंसी safe है या प्रेगनेंसी safe नहीं है, या क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं जिनकी वजह से हमारा जो डॉग है वो काफ़ी ज़्यादा, जो डॉग के अंदर जो पप्स पप्स जो उसके एब्डोमिनल कैविटी के अंदर अंदर होते हैं, कई बार उनकी डेथ भी हो जाती है, तो उनका क्या रीज़न है। तो इन चीज़ों के बारे में आज हम कम्प्लीटली अपने वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइज़ आप कम्प्लीटली वीडियो को देखते रहिए और आप एंड तक ज़रूर देखेंगे कि बिकॉज एंड में मैं आपको एक मेडिसिन के बारे में बताने वाला हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जो प्रेगनेंसी safe होगी आपके डॉग की deworming में भी जब आप उस चीज़ को यूज़ करोगे तो। तो गाइज़ हमेशा से ही हमारे दिमाग में deworming और वैक्सीनेशन ये जो दो चीज़ें हैं बहुत कॉमनली चीज़ होती हैं, चलती रहती हैं। तो वैसे गाइज़ जो नॉर्मल जो डॉग होता है, या मेल ही आप भी कह लो या फीमेल ही कह लो, कि उनके अंदर तो हम वैक्सीनेशन या deworming स्टार्टिंग में तो करते हैं, बट क्वेश्चन अराइज होता है एज ए जब प्रेग्नेंट हो, अगर आपकी बिच प्रेग्नेंट है और अगर आप सोच रहे हो कि मैं deworming करूं, तब क्या-क्या रीजंस हैं या क्या-क्या वे हैं हमें जो deworming करनी चाहिए, तो उसके बारे में अब डिस्कस करते हैं। देखिए गाइस, deworming करना बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज हेलमेंथिस नाम के यानी जो कीड़े हम जिन्हें बोलते हैं वो पेट के अंदर, बॉडी के अंदर कभी भी आ सकते हैं, बाहर से भी इंजेक्ट हो सकते हैं या इंटरनली भी डेवलप हो सकते हैं, इसलिए उनको किल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए आप ये मत सोचना कि अगर मेरी प्रेग्नेंट है बिच तो मुझे deworming नहीं करनी है। गाइज आपको deworming ज़रूर करनी है बिकॉज deworming से क्या होता है, वो जो पेट के अंदर जितने भी कीड़े हैं उनकी डेथ हो जाती है और आपका डॉग हेल्दी रहता है जब वो प्रेग्नेंट भी क्यों ना हो। देखिए गाइज और क्या रीजंस हो सकते हैं कि कई बार क्या सेवर केसेस आ जाते हैं, यानी उन केसेस के अंदर क्या होता है अबॉर्शन हो जाता है या कोई भी इन्फेक्शन हो गया हो, फीटस की डेड हो, सॉरी डेथ हो गई हो फीटस के अंदर ही, अर्ली अबॉर्शन के काफ़ी ज़्यादा केसेस इसी रीज़न से कई बार हो जाते हैं। तो deworming करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप ये मत सोच लेना कि deworming करने से मेरे कैट की प्रेगनेंसी पे कुछ हार्मफुल इफेक्ट पड़ेगा, बट गाइज आपको कुछ पॉइंट याद रखने हैं कि deworming करनी है तो मुझे कैसे करनी है और वेट की प्रिस्क्रिप्शन से ज़रूर उस मेडिसिन का यूज़ करना है। या ये ये नहीं है कि आप वीडियो देख के कर रहे हो, अगर आपके आसपास में वेट अवेलेबल है तो आप उनसे ज़रूर कॉन्टैक्ट करते हैं, सॉरी उनसे ज़रूर कॉन्टैक्ट करें, फिर आप इस चीज़ का यूज़ करें। तो देखिए गाइस, जो मेनली जो हम बात करते हैं कि क्या हमारे जो फीटस हैं उन वो इफ़ेक्ट हो जाते हैं उससे अगर deworming ना करें हम बिच की, यानी जो उनकी मदर है उनकी हम deworming ना करें तो हमारे फीटसेस के ऊपर क्या डिफेक्ट पड़ता, क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। तो गाइस क्या होता है कि एक प्लेसेंटा, आपने सुना ही होगा, प्लेसेंटा एक मतलब पाइप लाइक स्ट्रक्चर होती है, देसी भाषा में मैं आपको बता रहा हूँ, नो बायोलॉजी यूज़ नहीं कर रहा। एक पाइप टाइप स्ट्रक्चर होता है जिसकी जिसके थ्रू न्यूट्रिशंस फ्लो करता है, यानी न्यूट्रिशन फ्लो करेगा मदर से उसके बच्चे में, और जितना भी जो खाना वगैरह जो होता है वो उसी से ही ट्रांसफ़र करती है। तो गाइस अगर एक कॉमन सेंस की ही बात है, अगर हमारी बिच के अंदर वॉर्म्स हैं यानी कीड़े हैं, हेलमेंथिस हैं, तो वो उस प्लेसेंटा के थ्रू पपीज़ में चले जाएंगे और जाके वहाँ पे भी इन्फेक्शन क्रिएट करेंगे, जिसकी वजह से क्या पता वहाँ हैवी इन्फेक्शन हो जाए और वो आगे चल के सेवर केस हो जाए और इससे उनकी डेथ भी हो सकती है गाइज। इसलिए आपको deworming करना बहुत ध्यान में रखना है कि मुझे deworming अपनी बिच की ज़रूर करनी है, अगर वो प्रेग्नेंट ही क्यों ना हो। अब गाइस प्रेगनेंसी safe जो एक मेन पॉइंट है इस वीडियो का, जो मेन पार्ट है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप कृपया करके इस इस बात को ज़रूर ध्यान से ध्यान से देखिए। देखिए गाइस, जो एक प्रेजिक्वांटल एक साल्ट होता है जो deworming के अंदर बेसिकली यूज़ होता ही होता है हर एक मेडिसिन के अंदर, बट जो प्रेगनेंसी safe की बात करें तो प्रेजिक्वेंटल जो साल्ट है, जितनी भी मेडिसिन आती है प्रेजिक्वेंटल की, जो पेट के कीड़ों को भी मार देती है, तो सबसे बेस्ट होता है प्रेजिक्वेंटल, ठीक है। deworming के अंदर जब जैसे हम मान लो कि इजी पेट है, जो इजी पेट एक नॉर्मल हम deworming के अंदर यूज़ करते हैं, तो इजी पेट भी safe ही होती है। आप कोई दूसरी एल्बेंडाजोल वगैरह ऐसे यूज़ करने लग जाते हो तो कई बार क्या होता है, इसका साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलता है। साइड इफेक्ट वही मैंने आपको बता दिया कि डिफेक्ट आ जाता है आपके जो डॉग के पपीज़ के अंदर, एब्डोमिनल कैविटी में इन्फेक्शन हो जाता है, या वल्वा के थ्रू कुछ रेडिश पार्ट बाहर आएगा, रेडिश पार्ट नहीं कह सकते, रेडिश कुछ म्यूकस लाइक चीज़ें कुछ बाहर आनी स्टार्ट हो, तो वो इन्फेक्शन के ही कॉज होते हैं। तो इसलिए हमें अपने बिच को उस इन्फेक्शन से बचाना है और deworming टाइम टू टाइम हमें उस चीज़ की करनी है। तो गाइस आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर नहीं भी लगी है तो कुछ ना कुछ तो नॉलेज आपको ज़रूर हो गई होगी इस वीडियो से। और जो वीडियो का जो लास्ट मेन चीज़ चीज़ मैंने आपको जो बताई है कि कौन सा वो साल्ट है deworming की मेडिसिन का जो प्रेगनेंसी safe होता है, जो प्रेगनेंसी safe होता है वो है प्रेजिक्वांटल। safe है गाइज, बट मैं आपको इसमें डोज नहीं बता सकता बिकॉज वो बॉडी के अकॉर्डिंग, बॉडी के वेट के अकॉर्डिंग, ब्रीड के अकॉर्डिंग अलग अलग होते हैं। इसलिए मैं आपको यही गाइड करूंगा कि अगर आपके आसपास में कोई वेटनेरियन है तो आप उससे सलाह ज़रूर लें और, और अपने डॉग की वेट डॉग की deworming ज़रूर कराएं, बिकॉज deworming करवाना बहुत ज़रूरी है। आई थिंक आपका डाउट भी क्लियर हो गया होगा इस वीडियो से। So thank you so much guys for watching my video and please do like, subscribe and comment, और चैनल को ऐसे ही प्यार देते रहिए। धन्यवाद।